नमस्कार दोस्तों दोस्तों चिंता जो है ये आपके शरीर की स्ट्रेस के प्रति स्वाभाविक प्रतिक्रिया है। आगे क्या आने या होने वाला है, चिंता इसको लेकर डर या आशंका है। स्कूल का पहला दिन, नौकरी के लिए इंटरव्यू देने या भाषण देने से अधिकांश लोगों को डर और घबराहट महसूस हो सकती है, लेकिन अगर आपकी चिंता की भावनाएँ बहुत ज़्यादा है, छः महीने से अधिक समय तक चल रही हो और आपके जीवन में हस्तक्षेप कर रही हो तो आपको चिंता विकार हो सकता है। दोस्तों, चिंता विकार या anxiety disorder अलग है। ये मानसिक बीमारियों का एक समूह है और इनके कारण जो दिक्कतें पैदा होती है वो आपको अपना जीवन सामान्य रूप से व्यतीत करने से रोक सकता है। जो लोग anxiety से ग्रस्त होते हैं उन्हें निरंतर चिंता और भय रहता है, वे अक्षम हो सकते हैं, लेकिन सही उपचार के साथ बहुत से लोग उन भावनाओं को प्रबंधित कर सकते हैं और अपना जीवन सामान्य रूप से जी सकते हैं। चिंता विकार एक अपने आप हो जाने वाली अज्ञात या अनियंत्रित बीमारी नहीं है जो कि पारिवारिक कारणों या किसी के संपर्क में आने से हो जाए। ये एक निश्चित प्रकार के व्यवहार के कारण होता है। चिंता कोई रोग या बीमारी नहीं है, ये एक शारीरिक, मनोवैज्ञानिक और भावनात्मक स्थिति है जो परिणाम स्वरूप हम शंकित व्यवहार करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो हम जानेंगे कि चिंता विकार के कितने प्रकार होते हैं। तो सबसे पहला प्रकार है सामान्यकृत चिंता विकार यानी कि जनरलाइज्ड anxiety disorder. इसमें रोगग्रस्त व्यक्ति किसी स्पष्ट कारण के बिना अत्यधिक चिंता करता है। जीएडी यानी कि जनरलाइज्ड anxiety disorder का निदान तब किया जाता है जब कुछ चीज़ों के बारे में अत्यधिक चिंताएं छः महीने या उससे अधिक समय तक रहती है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए सामाजिक चिंता विकार की यानी कि सोशल anxiety disorder की, तो सामाजिक परिस्थितियों का सामना करने में लगने वाला भय और दूसरों के द्वारा अपमानित होने का गंभीर सामाजिक भय है और इसमें रोगी अकेला और शर्मिंदा महसूस हो सकता है। उसके बाद बात की जाए पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस disorder यानी कि पीटीएसडी की, तो पीटीएसडी तब होता है जब आप कुछ दर्दनाक अनुभव करते हैं। इसके लक्षण तुरंत नज़र आ सकते हैं या कुछ समय बाद नज़र आने शुरू हो सकते हैं और इसके कारणों में युद्ध, प्राकृतिक आपदाएं या शारीरिक हमले शामिल है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए ऑब्सेसिव कंपल्सिव disorder की, तो ये भी anxiety का एक प्रकार है और ओसीडी से ग्रस्त लोग बार-बार कोई विशेष प्रकार का कार्य करने की इच्छा से अभिभूत होते हैं, जैसे कि बार-बार हाथ धोना, सफाई करना, गणना करना वगैरह। फोबिया जो है ये भी anxiety का ही प्रकार है। उदाहरण के तौर पर तंग बंद स्थान से डर और ऊंचाइयों से डर शामिल है और इस स्थिति में भयग्रस्त वस्तु या स्थिति से बचने की तीव्र इच्छा होती है। और बात की जाए पैनिक डिसऑर्डर की, तो इसके कारण पैनिक अटैक होता है जो गहन चिंता और डर का कारण बनता है। इसके शारीरिक लक्षणों में अनियमित दिल की धड़कन, घबराहट, छाती में दर्द और सांस लेने में तकलीफ शामिल है और ये किसी भी समय हो सकता है। किसी भी प्रकार की anxiety से ग्रस्त लोगों को पैनिक अटैक हो सकते हैं।
और अब हम दोस्तों जानेंगे कि चिंता के लक्षण क्या होते हैं। तो सभी चिंता विकारों के कुछ सामान्य लक्षण होते हैं, जैसे कि घबराहट, भय और बेचैनी, नींद संबंधित समस्याएँ, शांत और स्थिर रहने में अक्षमता, हाथ या पैर का ठंडा पड़ना, पसीने आना, सुन्न या झुंझुनाहट होना, सांस लेने में दिक्कत, शुष्क मुंह, जी मिचलाना, ऐठी हुई मांसपेशियां, चक्कर आना, तेजी से श्वास लेना या हाइपरवेंटिलेशन, ज़्यादा पसीना आना, कमज़ोरी और सुस्ती होना, जिस चीज़ के बारे में आप चिंतित हैं उसके अलावा किसी और चीज़ के ऊपर स्पष्ट रूप से ध्यान देने या सोचने में कठिनाई होना और साथ ही साथ पाचन या जठरांत्र संबंधी समस्याएं होना। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि चिंता क्यों होती है, चिंता होने के कारण क्या हैं। तो दोस्तों शोधकर्ताओं को ठीक से नहीं पता है कि वास्तव में anxiety का क्या कारण होता है। मानसिक विकारों के अन्य रूपों की तरह ये भी कुछ चीज़ों के संयोजन से होता है, जिनमें आपके दिमाग और पर्यावरण में बदलाव, तनाव और आनुवंशिकता भी शामिल है। हालांकि ऐसा माना जाता है कि शंकित व्यवहार जैसे कि आकुलता चिंता का कारण बनता है और चिंता एक विकार में बदल जाती है जब आकुलता और चिंता सामान्य जीवन शैली में हस्तक्षेप करते हैं। चिंता से हमें डरने की आवश्यकता नहीं है। ये मानना सामान्य है कि कुछ चीज़ हमें नुकसान पहुंचा सकती है। वास्तव में डरना शरीर के अस्तित्व तंत्र का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। हम डर जाते हैं जब हमें ये लगता है कि हमें या किसी व्यक्ति या किसी चीज़ जिसकी हम परवाह करते हैं उसको हानि पहुंच सकती है। समस्या ये है कि ज़्यादा चिंतित रहने वाले व्यक्तियों को उन लोगों की तुलना में खतरा ज़्यादा होता है जो कम चिंतित रहते हैं। बहुत अधिक चिंतित व्यवहार हमारे जीवन में चिंता विकार का कारण बनता है। और अब हम दोस्तों जानेंगे चिंता रोग के कुछ जोखिम कारकों की। तो दोस्तों कुछ ऐसे कारक हैं जिससे कि चिंता विकार होने के जोखिम में वृद्धि हो सकती है। सबसे पहले बात की जाए आघात की, तो जिन बच्चों ने आघात या कोई दर्दनाक घटनाओं का सामना किया होता है उन्हें अपने जीवन काल में चिंता विकार होने का उच्च जोखिम होता है। और इसी प्रकार बड़ों में भी कोई दर्दनाक घटना का अनुभव करने पर चिंता विकारों का विकास हो सकता है। उसके बाद बात की जाए बीमारी के कारण होने वाले तनाव की, तो बीमारी की स्थिति या गंभीर बीमारी से आपको आपके उपचार और भविष्य के मुद्दों पर चिंता हो सकती है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए तनाव निर्माण की, तो कोई बड़ी घटना या छोटी तनावपूर्ण जीवन परिस्थितियों का निर्माण बहुत ज़्यादा चिंता पैदा कर सकता है। उदाहरण के लिए परिवार में एक मौत, काम का तनाव और किसी समस्या के बारे में चिंता होना। व्यक्तित्व की बात करें तो कुछ विशेष व्यक्तित्व के प्रकार के लोग दूसरों की तुलना में चिंता विकारों से ग्रस्त होते हैं। अन्य मानसिक स्वास्थ्य विकार की बात करें तो अन्य मानसिक स्वास्थ्य संबंधी विकारों वाले लोग जैसे कि अवसाद चिंता विकार का कारण बनता है। और ड्रग्स या अल्कोहल की बात करें तो ड्रग्स या अल्कोहल का दुरुपयोग करने से चिंता विकार हो सकता है या उसके लक्षण बिगड़ सकते हैं। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि चिंता विकार से बचने के लिए आप क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। तो सबसे पहला है तनाव को कंट्रोल करना। यदि आपको चिंता होती है तो आपके जीवन में तनाव को कम करना महत्वपूर्ण है।
आराम करने के तरीके ढूंढें। व्यायाम जो है ये तनाव को दूर करने का एक अच्छा तरीका है और व्यायाम के अलावा अपने नियमित काम से ब्रेक लें या छुट्टी की योजना बनाएं। यदि आपको किसी विशेष चीज़ का शौक़ है तो उसके लिए समय निकालें और ऐसी चीज़ें करें जो आपको बेहतर महसूस करवाती है। साथ ही साथ अच्छे से खाएं। एक स्वस्थ आहार खाने से आप शारीरिक और मानसिक दोनों रूप से बेहतर महसूस कर सकेंगे। कोशिश करें जब भी संभव हो फल, सब्जियां और पूरे अनाज शामिल करें। चिकना, मीठा, ज़्यादा वसायुक्त, संसाधित खाद्य पदार्थों का सेवन ना करें। साथ ही साथ दोस्तों हिसाब रखें, अपने तनाव और चिंता वाली मनोदशा का हिसाब रखें। इन चीज़ों का हिसाब रखने से आपको याद रहेगा कि किस कारण से आपको चिंता या तनाव होते हैं। और साथ ही साथ अस्वस्थ पदार्थों से बचें। तंबाकू, ड्रग्स और शराब को अक्सर तनाव कम करने वाले पदार्थ माना जाता है, लेकिन इनका उपयोग शरीर को वास्तव में नुकसान पहुंचाता है, जिससे कि तनाव और चिंता का सामना करना मुश्किल हो जाता है। कैफीन से भी चिंता विकार हो सकता है या उससे वो बढ़ा सकता है। तो दोस्तों सामान्य तौर पर जो चीज़ें आपको स्वस्थ बनाती है वो आपको तनाव और चिंता से निपटने में मदद भी करती है। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि चिंता जो है इसका निदान कैसे किया जाता है। तो दोस्तों यदि आपको चिंता विकार के लक्षण हैं तो आपके डॉक्टर आपकी जांच करेंगे और आपके मेडिकल इतिहास की मांग करेंगे। वे आपके मानसिक विकार से संबंधित कुछ परीक्षण कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों चिंता विकार का निदान करने के लिए कोई विशेष परीक्षण नहीं है। यदि आपके डॉक्टर को कोई मेडिकल कारण नहीं मिल रहा है तो वो आपको एक मनोचिकित्सक, मनोवैज्ञानिक या किसी अन्य मानसिक स्वास्थ्य विशेषज्ञ के पास जाने की सलाह दे सकते हैं। ये डॉक्टर आपसे सवाल पूछेंगे और उपकरण और परीक्षण का इस्तेमाल करके पता लगाने का प्रयास करेंगे कि आपको चिंता विकार है या फिर नहीं। और आपके डॉक्टर आपका निदान करते समय आपके लक्षणों की अवधि और तीव्रता पर विचार करेंगे। वे ये भी देखेंगे कि क्या इसके लक्षणों के कारण आपको अपनी सामान्य गतिविधियों को पूरा करने में समस्या हो रही है या फिर नहीं। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि चिंता जो है या चिंता विकार है इसका इलाज क्या होता है। तो दोस्तों चिंता विकार का इलाज दवा, मनोचिकित्सा या संज्ञानात्मक व्यवहार थेरेपी यानी कि कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी के साथ किया जा सकता है। और अक्सर उपचार का सबसे अच्छा तरीका एक या दो प्रक्रियाओं का संयोजन होता है। चिंता विकारों का उपचार दीर्घकालिक रूप में किया जाना चाहिए और ज़्यादातर मामलों में इसका इलाज सफल होता है। दोस्तों बात कीजिए दवा की, तो कई एंटी डिप्रेसेंट दवाएं चिंता विकारों के इलाज में काम आ सकती हैं। मनोचिकित्सा यानी कि साइकोथेरेपी की बात करें तो ये एक प्रकार की काउंसलिंग है जो मानसिक बीमारी के लिए भावनात्मक प्रतिक्रिया को संबोधित करता है और एक मानसिक स्वास्थ्य विशेषज्ञ आपको आपके चिंता संबंधी विकार के बारे में समझाने और उससे निपटने के बारे में वार्तालाप के जरिए मदद करता है। और बात की जाए दोस्तों संज्ञानात्मक व्यवहार थेरेपी यानी कि कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी की, तो सीबीटी की चिकित्सा एक प्रकार की मनोचिकित्सा है जिसमें आपको आपके सोचने के पैटर्न और व्यवहार में बदलाव कि जिनसे anxiety होती है उनकी पहचान करना सिखाया जाता है।
और अब हम दोस्तों जानेंगे कि चिंता विकार होने से आपको कौन कौन सी जटिलताएं या समस्याएं हो सकती है। तो दोस्तों उनमें है अवसाद यानी कि डिप्रेशन, जो कि अक्सर चिंता विकार के साथ होता है, या फिर अन्य मानसिक स्वास्थ्य विकार होना, मादक द्रव्यों का सेवन करने की इच्छा होना, नींद आने में परेशानी यानी कि अनिद्रा होना, पाचन या आंत्र की समस्याएं, सिरदर्द और लंबे समय तक रहने वाला दर्द, सामाजिक अलगाव, जीवन की खराब गुणवत्ता और आत्महत्या के विचार आना। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि चिंता विकार में आपको कौन-कौन से खाद्य पदार्थों का सेवन नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहला है कॉफ़ी। कॉफ़ी आपके शरीर में कॉर्टिसोल के स्तर को बढ़ाता है, जिससे कि आपको चिंता महसूस हो सकती है और इसीलिए चिंता विकार होने पर कॉफ़ी के सेवन से बचें। शराब की बात करें तो हो सकता है कि चिंता विकार में आपको शराब पीने का मन करे, परंतु ऐसा करने से आपके लक्षण और भी बिगड़ सकते हैं। और बात की जाए चीनी की, तो शराब की तरह ही चिंता विकार में आपको मीठे पदार्थ खाने का मन कर सकता है, परंतु ऐसा करने से आपके लक्षण और भी खराब हो सकते हैं। और दोस्तों बात की जाए कि चिंता विकार में आपको किन किन खाद्य पदार्थों का सेवन करना लाभदायक हो सकता है, तो उसमें है ओमेगा थ्री फैटी एसिड युक्त खाद्य पदार्थ, प्रोबायोटिक वाले खाद्य पदार्थ, खूब सारा पानी, एंटीऑक्सीडेंट युक्त खाद्य पदार्थ, मैग्नीशियम वाले खाद्य पदार्थ और विटामिन बी युक्त पदार्थ। तो दोस्तों आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये video और जानकारी अच्छी लगी हो तो video को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.